तो दोस्तों चलिए बात करते हैं इंग्लिश टेस्ट काउंटी चैंपियनशिप का, जो फर्स्ट टाइम हम लोग खेले थे। इसमें हमने पाँच छः जीएल आसानी से विन किया था, क्योंकि कैप्टन जो था किन्हीं का ध्यान नहीं था, वो पाँच से छः परसेंट सिलेक्शन था, किसी ने नहीं लाया क्योंकि चार ऑलराउंडर ऑलरेडी बेहतर था। लेकिन हम लोगों ने जोई डेनली एक बड़ा प्लेयर को ड्रॉप करके उनको हम लोगों ने कैप्टन दिया था और उन्होंने अकेले में पाँच छः सौ पॉइंट दे दिए थे, यानी कि सिर्फ कैप्टन से ही लोगों को हम लोगों ने हरा दिया था। और इनका मेन वजह रहा था कि पाँच से छः जीएल हमने विन किया, बाकी लोगों ने भी जीएल पे काफ़ी बेहतर रैंक लाए। तो आशा करते हैं यह मुकाबला हम लोगों के लिए बेहतर जाए, लेकिन इनका लाइनअप आए ना आए, मैं कहीं ना कहीं से आपको प्लेइंग इलेवन तो मैं दे ही देता हूँ। इनके लिए आपको करना क्या होगा, हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मैं फाइनल टीम भी दूंगा, फाइनल अपडेट भी दूंगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक के जरिए जुड़ोगे, सही सटीक चैनल पे चले जाओगे। अगर यदि आप चाहो तो सर्च भी कर सकते हो Domestic Playing11। तो दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल, यहाँ पर देख सकते हो ऐसा ही दिखेंगे। बहुत सारे फेक चैनल भी बने होंगे जो हूबहू Domestic Playing11 नजर आएंगे, लेकिन आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक से जुड़ोगे तो सही सटीक चैनल पे ही आओगे। तो दोस्तों यहाँ पर इसेक्स के यहाँ पर प्रोबेबल प्लेइंग 11, सॉरी यहाँ पर स्कोर कार्ड देखा जाए तो वेस्टली ने यहाँ पर 80 रन जड़े, कुक ने 23 रन, लॉरेंस ने 30 रन, इनके अलावा कोई कुछ खास नहीं कर पाए। गेंदबाजी देखा जाए स्ट्रेकेटी 4 विकेटें ले गए, जो बिग बैश लीग में काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करते थे। सैमुअल कुक का लास्ट सीजन का भी रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया। गेंदबाजी में आप कैप्टन भुआज भी सैमुअल कुक को बना सकते हैं, ऐसा एक गेंदबाज है। सनाटर की बात करें, स्पिन गेंदबाजी करते 2 विकेटें ले गए। हार्मर यहाँ पर खेलने के लिए आ गए, जो साउथ अफ्रीका के प्लेयर है, वहाँ पर खेले थे और क्या गजब का इन्होंने गेंदबाजी बल्लेबाजी किया था बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट में, और वही प्रदर्शन यहाँ पर भी ये दोहरा रहे हैं। लास्ट सीजन भी, हर पर सीजन भी देखोगे तो हार्मर का रिकॉर्ड बेहतर है। क्रिटली की बात करें, देखो इनको हम लोगों ने कैप्टन दिया था, इनका सिलेक्शन 3% था, लेकिन अब हम इनको कैप्टन नहीं देंगे, इसलिए नहीं देंगे कि इनसे आप ज़्यादा गेंदबाजी नहीं कराया जाएगा, सनाटर और हार्मर ही ज़्यादा गेंदबाजी करेंगे, स्पिन गेंदबाजी, हालांकि पिक हम लोग कर लेंगे। यहाँ पर देखा जाए क्रिटली ने यहाँ पर उनचास रन की पारी जरूर खेली, एरोसिंगटन बावन रन, लॉरेंस ने चवालीस, हार्मर ने पचहत्तर रन और एलिस्टर कुक ने छत्तीस का योगदान दिया। गेंदबाजी में कोई विकेट नहीं ले पाए। तीन मैच ये इसेक्स की टीम जो है ऑलरेडी खेल रखा है, तो वही तीन मैच का ही स्कोर कार्ड देखेंगे। और लास्ट सीजन का तो पूरा स्कोर कार्ड पता है और आप लोगों को भी पता होगा कि क्या हम लोग लगातार खेलते आ रहे थे। निक ब्राउन के ऊपर रिस्क ले सकते हो, इनका सिलेक्शन काफ़ी अधिक है, लेकिन हम लोग लास्ट में जो पिक किए थे शतक भी जड़ा था, लेकिन रिस्क ले सकते हो। एलिस्टर कुक काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है, उनसठ रन की पारी। वेस्टली ने यहाँ पर तेरह, सैमुअल कुक को यहाँ पर ऊपर भेजा गया था, लॉरेंस सत्रह। गेंदबाजी सॉरी यहाँ पर फिर से दूसरी इनिंग देखी जाए, एरोसिंगटन ने उनतीस, इनके अलावा कोई कुछ खास नहीं कर पाए। सैमुअल कुक, मार्क स्ट्रेकेटी, हार्मर ने तीन तीन विकेटें लगे, सनाटर को एक विकेट यहाँ पर मिला था। फिर से गेंदबाजी यहाँ पर सनाटर ने छः विकेटें लगे, स्पिन गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया करते हैं। सनाटर का देखोगे सिलेक्शन काफ़ी कम है, जीएल के लिए काफ़ी बढ़िया साबित होंगे। स्ट्रेकेटी और सेमुअल ने दो दो विकेटें ले गए। बल्लेबाजी यह मैच हम लोगों ने खेला था जिसमें जीएल विन हुआ था। यहाँ पर निक ब्राउन 107, सैमुअल कुक 100 और वेस्ट इंडीज सैंतीस जड़े। क्रिट चिल्ली ने यहाँ पर 132 रन की पारी खेली, ए रोसिंगटन ने 41 और वेथर ने सैंतीस रन की पारी। वेस्टली यहाँ पर फिर से बत्तीस रन जड़े थे और कुक 26 रन, बस मैच खत्म हो गया था। और यहाँ पर हम लोगों ने आसानी से विन भी किया था। यहाँ पर चार विकेटें तीन विकेटें लिए थे, जो हम लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया साबित हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर नोर का यहाँ पर देखा जाए स्कोर कार्ड, तो यहाँ पर विल यंग खेले थे न्यूजीलैंड का, काफ़ी कमाल का उभरते हुए सितारा है, इंटरनेशनल भी खेल रहे हैं, काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन भी कर रहे हैं। तैंतीस रन की पारी। ई गाय की बात किया पैंसठ रन की पारी, ठीक ठाक ऑप्शन है, ये भी है। आर कोक का सिलेक्शन देखोगे ठीक ठाक है, कैप्टन वाज भी आप दे सकते हो। एल पोर्टर एक ऑलराउंडर सिलेक्शन में है, इन्हें भी आप चाहो तो पिक कर सकते हो। Will young फिर से छियानवे रन। इनके अलावे रिचार्डो की बात किया तो उनतीस रन की पारी खेली, शायद ये विकेट कीपिंग ऑप्शन में होंगे। आर कोग ने अड़तालीस रन की पारी खेली। लुइस यहाँ पर देखा जाए जो कि ये भी विकेट कीपिंग सेक्शन में हो गए, बासठ रन की पारी खेली। मैथ्यू केली ने यहाँ पर बयालीस रन का योगदान दिया, लेकिन ये एक गेंदबाज है। तो यहाँ पर जी बर्ज ने पाँच विकेट ले गए। बी संडरसन का रिकॉर्ड भी काफ़ी शानदार है, लास्ट सीजन का भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, दो विकेटें ले गए। एल पोर्टर को कोई विकेट नहीं, मैथ्यू केली ने यहाँ पर दो विकेटें ले गए और बल्ले से भी योगदान दिया। आर को पार्ट टाइम की कुछ गेंदबाजी किया, एक विकेट ले गए, यहाँ पर भी एक विकेट ले गए। पोर्टर और केली को भी एक एक विकेट मिला। दोस्तों इनके अलावा दूसरा स्कोर कार्ड देखा जाए तो आरकोग ने 113 रन, जैकोब ने 18 रन, जी बर्ज ने यहाँ पर छियासठ रन का योगदान दिया जो कि एक गेंदबाज हैं। इनके अलावा एस जैब ने यहाँ पर पैंसठ रन, आर कोक चौहत्तर रन, जेकोब छत्तीस रन, इस तरह का अच्छा खासा इन लोगों ने पारी खेली, जहाँ पर जी बर्ज ने दो विकेटें, संडरसन ने चार विकेटें, एन बक ने यहाँ पर दो विकेटें, टी टेलर आर कोक को एक एक विकेटें यहाँ पर मिला था। बी संडरसन फिर से पाँच विकेटें ले गए, जी बर्ज तीन विकेटें ले गए थे। तो ये रहा था इनका स्कोर कार्ड, क्योंकि नोर की टीम जो है इस सीजन दो मुकाबला खेल रखा है, ESS की टीम जो है ये तीन मुकाबला खेल रखा है। लेकिन लास्ट सीजन का भी स्कोर कार्ड के मद्देनजर रखते हुए चलिए हम लोग देखते हैं कॉम्बिनेशन क्या बन रहा है। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन देखेंगे, इससे पहले कि यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं, जिससे आप लोगों को काफ़ी सहायता मिलता है। इनके अलावा कुछ भी जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ पर ए वेथर का भी ऑप्शन काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ए रोसिंगटन को यहाँ पर पिक किया हूँ। इनका हाल फिलहाल देखा जाए तो ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं, इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी बढ़िया है। रिचार्डो को भी चाहो तो पिक कर सकते हो, इनका भी सिलेक्शन काफ़ी अच्छा है, सॉरी मतलब प्रदर्शन काफ़ी अच्छा है। लुइस थोड़ा सा नीचे आएंगे लेकिन जीएल के लिए काफ़ी कमाल के, इनका भी पारी मैंने दिखाया सड़सठ रन की पारी, मौका मिलेंगे काफ़ी अच्छा ये साबित करके देंगे। एलिस्टर कुक को यहाँ पर पिक किया हूँ, इनके अलावा यहाँ पर विलियम को पिक किया, ये दो को पिक तो करना ही होगा। अब देखो नील ब्राउन को पिक कर सकते हो, जी गाय को पिक कर सकते हो या, या फिर एस जैब को पिक कर सकते हो।
इन तीनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। ये तीन के अलावा अभी किन्हीं को ट्राई मत करना, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर खेले भी नहीं और खेले हैं तो जिनका प्रदर्शन काफ़ी ख़राब है, तो इन तीन में से किन्हीं के ऊपर जा सकते हैं। फर्स्ट चॉइस तो नील ब्राउन का ही आता है, सेकेंड एस जैब का और थर्ड में ई गाय का आता है। तो यहाँ पर एन ब्राउन को मैं फिलहाल के लिए पिक किया हूँ। इनके अलावा डी लॉरेंस को फिलहाल के लिए मैं अभी ड्रॉप किया। इन ये एक ऐसा प्लेयर है जो इंटरनेशनल में इन्हें वाइस भी बनाया करता था, टेस्ट में इनका काफ़ी ज़बरदस्त रिकॉर्ड है, इंटरनेशनल भी खेल चुके हैं। फिलहाल के लिए मैं ड्रॉप किया हूँ, हाल फिलहाल अभी फॉर्म खराब चल रहा है, हो सके मैं फाइनल टीम में इन्हें पिक कर लूँ, लेकिन फिलहाल के लिए इन्हें अभी जगह नहीं दिया हूँ। आर कोक को पिक किया हूँ, क्रेटली को यहाँ पर पिक किया हूँ। इनके अलावा देखो इनको कैप्टन वाइस भी चाहो तो दे सकते हो मैट को, लेकिन फिलहाल अभी देखा जाए तो अगले बार तो हम लोग कैप्टन दिए थे, लेकिन इस बार क्या कैप्टन दे सकते हैं वो इनके प्लेइंग इलेवन पे डिपेंड करेगा। इनके अलावा मैथ्यू केली को यहाँ पर पिक किया हूँ, डी लॉरेंस को चाहो तो मैथ्यू केली की जगह पिक कर सकते हो, लेकिन फिलहाल के लिए अभी मैं डी लॉरेंस को ड्रॉप करके चल रहा हूँ। सेम हार्पर को यहाँ पर पिक किया, बी संडरसन को, सैमुअल कुक को, इनके अलावा जी बर्च को यहाँ पर पिक किया हूँ। अगर यदि सेफ और सटीक जाना चाहते हो तो यहाँ पर डी लॉरेंस को ले सकते हो या फिर वेस्टली को ले सकते हो, ये सब आप कर सकते हो, लेकिन सेफ और सटीक जाने में मज़ा नहीं है। इनके अलावा इस सनाटर का मैंने रिकॉर्ड दिखा, इन्हें जीएल पर जरूर ट्राई करना है। एक यहाँ पर मार्क स्ट्रेकेटी दो विकेट तीन विकेट अक्सर ले रहे हैं, लेकिन इन्हें पिक करना मुश्किल हो रहा है, तो थोड़ा सा इन पर विचार हम कर सकते हैं और आपको भी विचार करना चाहिए। कैप्टन की बात किया, फिलहाल के लिए आरकोक को मैंने कैप्टन, सेम हार्पर को भाज दिया हूँ। तो फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव कर लो, इस पर कोई भी चेंज होगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तो फिलहाल के लिए यही टीम आपको रखना चाहिए और प्लेइंग इलेवन पे कुछ ना कुछ तो चेंज होते हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।